Hi, this is N H Green from Green English. अगर आप चाहते हैं अपने एग्जाम में अच्छा नंबर लाना तो आपको स्मार्ट वर्क करना होगा और यह वीडियो आपकी काफ़ी मदद करेगा। यह वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर हो जाएगी मगर आपके कंसेप्ट को पूरी तरह से बनाएगा। इसमें मैंने प्रीवियस ईयर दो हज़ार बीस के क्वेश्चन को सॉल्व किया है, एम सी क्यू को, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को, लेकिन मैंने पूरे क्वेश्चन का एनालिसिस किया है जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। आप यह समझ सकेंगे कि क्वेश्चंस का पैटर्न कैसा होता है और अगर आप इसके हिसाब से तैयारी करेंगे तो आपके नंबर ज़्यादा से ज़्यादा आएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सेक्शन ए और section B. Section A objective type questions, जिन्हें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी कहते हैं। इसमें चार ऑप्शंस होते हैं और ये साठ क्वेश्चंस इसमें मिलेंगे जिसमें पचास के जवाब देने होते हैं और हर एक क्वेश्चन एक नंबर कैरी करता है। सेक्शन बी में भी सेम सेम पचास नंबर के क्वेश्चंस होते हैं और जिसमें short type questions, long type questions होते हैं। ओके, तो पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। Shyam asked her if she was ill. यहाँ पे इफ का इस्तेमाल हुआ है, आस्क्ड का इस्तेमाल हुआ है। इसे करना क्या है, डायरेक्ट नरेशन में चेंज करना है या इनडायरेक्ट नरेशन में है। और यह इनडायरेक्ट नरेशन में इफ या वेदर लगा हुआ हो तो यह इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज के यस नो फैमिली में होता है, जिसमें हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन शुरू होते हैं। ओके, इसे ऑप्शन से हम चेक करेंगे। तो पहला ऑप्शन जो है, Shyam asked her you are ill. You are ill होगा नहीं क्योंकि यह क्वेश्चन नहीं है। Shyam told her was she ill. यहाँ वॉज से शुरू है, यहाँ पे वर्ब का जो है दूसरा फॉर्म है, तो इस कंडीशन में वॉज हैड बीन में चेंज हो जाता, तो यह भी नहीं होगा। सी नंबर देखते हैं, Shyam said to her are you ill. तो यहाँ पे Shyam asked her, inverted commas हट के इफ लगेगा, इसे हम स्टेटमेंट में करते हैं तो you are इल होगा, यू जो है ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा तो हर के हिसाब से शी हो जाएगा, तो she was ill, यह बिल्कुल सही है। तो इसका ऑप्शन जो होगा सही होगा। वैसे डी भी चेक कर लेते हैं। श्याम सेड टू हर, तो Shyam asked her if, okay she is ill होगा तो she change नहीं होता है, थर्ड पर्सन जो है वो चेंज भी नहीं होता है, तो यहाँ पे शी होगा, वॉज इल, ये भी सही है, लेकिन यह ज़्यादा अप्रोप्रिएट है इसलिए इसका सी आंसर होगा। ओके, यह नरेशन से क्वेश्चन है। Second, we we that you would succeed, यहाँ पे जो है वर्ब है, ओके, ये क्लॉज है या सेंटेंस से क्वेश्चन कह सकते हैं। इसमें दो सेंटेंसेज हैं जो that clause से जुड़े हुए हैं। यहाँ पे वुड है तो इस कंडीशन में यहाँ पे जो होगा पास्ट टेंस होगा और सबसे अप्रोप्रिएट जो इसका होगा होप्ड होगा। ओके, तीसरा number question, learning Dash isn't easy, यहाँ the French है, फ्रेंच है, इन फ्रेंच है, यहाँ लैंग्वेज की बात हो रही है तो लर्निंग के बाद फ्रेंच होगा क्योंकि लैंग्वेज के पहले द का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो बी आंसर होगा। Fourth number question, the cat is eating the fish. Passive voice में चेंज करना है, वॉइस से क्वेश्चन है, इज के बाद वर्ब फोर का इस्तेमाल हुआ है, या प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस या प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस में है। तो प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस का जब वॉइस हम चेंज करते हैं तो इज के बाद हम बीइंग डालते हैं, ओके, और इसे वर्ब थ्री करते हैं, इनका ऑर्डर चेंज करते हैं, तो the fish is being eaten by the cat. Okay, तो इसमें पहला जो है वह हो जाएगा। वी यहाँ यस्टरडे लगा हुआ है, ओके, जब यस्टरडे लगा हुआ हो और वर्ब के बारे में पूछे तो ये टाइम एंड टेंस से क्वेश्चन है, इसमें हमेशा यस्टरडे और अगो के साथ वर्ब टू ही होगा, तो वर्ब टू इसका आंसर होगा। Okay, six number, you get a new dress tomorrow. Tomorrow लगा हुआ है, ओके, you के साथ do, do का इस्तेमाल यहाँ इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे फिर वर्ब का पहला फॉर्म है और यहाँ पे टुमारो लगा हुआ है। ओके, डिडंट इस्तेमाल हो नहीं सकता है, ओके, क्योंकि टुमारो लगा हुआ है, हैडंट ये दोनों पास्ट को डिनोट करते हैं, तो विल जो है यह फ्यूचर को डिनोट करता है, तो इसका आंसर ए होगा। Aarti made me my shoes before I went into her house. यहाँ पे वर्ब हमें लगाना है, मेड लगा हुआ है। ये क्वेश्चन कॉजेटिव वर्ब यानी वर्ब से है और कॉजेटिव वर्ब में मेड के बाद ऑब्जेक्ट और उसके बाद वर्ब का जो फॉर्म होता है वो इन्फिनिटिव फॉर्म होता है, लेकिन विदाउट टू होता है, टू छुपा हुआ होता है, तो इसलिए इसका आंसर सी होगा। ओके, अगर यह पैसिव वॉइस में होता, जैसे आरती वॉज मेड मी, तो उस कंडीशन में टू टेक अप होता, तो इसका ऑप्शन सी होगा। चूज the correct sentence, यहाँ पे वर्ड स्टडी से रिलेटेड है क्योंकि speak lie, tell lie, say a lie, tell a lie, तो सही जो वर्ड होता है, वर्ब जो होता है वो टेल अ लाई होता है, तो इसलिए इसका ऑप्शन डी होगा। The window have been cleaned, यह क्वेश्चन वॉइस से रिलेटेड है और एक्टिव वॉइस में करना है, have been लगा हुआ है, तो have been लगा हुआ है तो ये जो है हैव हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में इस्तेमाल करते हैं, तो ये यहाँ पे समवन से शुरू है तो someone has cleaned, okay, the windows हो जाएगा, someone has cleaned the windows, तो यहाँ सी जो है इसका ऑप्शन होगा। Tenth, choose the correctly spelled word, तो ये तो इंटेलिजेंट, ये आप स्पेलिंग यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम जो है वर्ड के ऑर्डर को देख रहे हैं, हालांकि ये जो है टेंस से रिलेटेड या वर्ब के फॉर्म से भी रिलेटेड है। कभी भी गोइंग वर्ब फोर जो होता है डायरेक्ट सब्जेक्ट के बाद नहीं आता है, इसके बीच में जो है हेल्पिंग वर्ब जरूरी है। और ये वर्ब थ्री भी नहीं आता, इसके बीच में भी हेल्पिंग वर्ब की ज़रूरत होती है। और विल के बाद कभी भी वर्ब फोर इस्तेमाल नहीं होता है, तो ये ऑप्शन ए बिल्कुल सही है क्योंकि गोइंग के बाद हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल हुआ है और वह अप्रोप्रिएट हेल्पिंग वर्ब है। Okay, twelfth number question, please give me cake that is on the table. जो केक है वो ऑलरेडी टेबल में है और इसके बारे में बात भी हो चुकी है, यह डेफिनेट है इसलिए यहाँ पे दी का इस्तेमाल होगा। Please be quiet, I my homework, I के साथ विल और डूइंग, will और डूइंग जो इस्तेमाल ही नहीं होगा, विल के साथ वर्ब का पहला फॉर्म इस्तेमाल होता है, ये वर्ब का चौथा फॉर्म है। I am doing ये सही अभी है, is doing I के साथ नहीं होता है, are doing I के साथ नहीं होगा, तो सी आंसर होगा। She is pleased, preposition से क्वेश्चन है, प्लीज्ड विथ लेता है हमेशा, ये अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन में याद करना होगा। और रिटन स्टेटमेंट और ओथ इच, यह क्वेश्चन जो है वर्ड मीनिंग या वर्ड स्टडी से रिलेटेड है। और did, did car को बोलते हैं, एलिमनी जो है तलाकनामा या गुजारा भत्ता पत्र को हम कहते हैं, लेटर पत्र है। और रिटन स्टेटमेंट और ओथ, या ओथ की बात है तो एफिडेविट शपथ पत्र को कहते हैं, तो इसका सही ऑप्शन डी होगा। सिक्सटीन नंबर, यस्टरडे, यस्टरडे लगा हुआ है, वर्ब के बारे में पूछ रहा है तो कभी भी वर्ब टू ही जाएगा क्योंकि यह टाइम एंड टेंस से क्वेश्चन है। Seventeen number, let me, let से क्वेश्चन शुरू है, वर्ब के बारे में पूछ रहा है। ओके, लेट के बाद कभी भी ऑब्जेक्टिव फॉर्म इस्तेमाल होता है प्रोनाउन का, तो मी, और इसके बाद जस्ट हम जो वर्ब इस्तेमाल करते हैं वह वर्ब वन ही होता है, तो लीव इसका सही ऑप्शन होगा। Eighteen number, he said to me will you post this letter for me, यहाँ will say शुरू है, इसे नरेशन, इनडायरेक्ट नरेशन में बनाना है। ओके, तो यस नो फैमिली के क्वेश्चन में इन्वर्टेड कॉमास हटा के इफ लगाते हैं, इस स्टेटमेंट में बदलेंगे और सेड टू की जगह आस्क्ड लगाएंगे। ओके, तो यहाँ पे he said to me, तो he asked me, he asked me, सब में he asked me है। ओके, यहाँ पे he said to me है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, if, if लगा हुआ है, यू जो है चेंज होगा मी के हिसाब से तो आई हो जाएगा। If I, okay, will would हो जाएगा, if I would post this that में चेंज होगा लेटर फॉर हिम, यहाँ पे दिस ही है और बाकी में आप देख सकते हैं। तो इस कंडीशन में आपका जो आंसर होगा एटीन का वो ए नंबर आंसर होगा। ओके, Nineteen number, choose the correct sentence. यहाँ पे सेंटेंस फॉर्म जो है आप हमें चेंज चेक करना है, यह टेंस से भी आ, कह सकते हैं, टेंस या वर्ब फॉर्म से रिलेटेड है। I do not like coffee, यह सेंटेंस सही है। Okay, I no like direct नहीं हो सकता है, I will no like direct नहीं हो सकता है, I had no like ये भी नहीं हो सकता है। यहाँ पे वर्ड स्टडी भी है। वर्ड स्टडी that means कि नॉट का इस्तेमाल कहाँ होता है, नो का इस्तेमाल कहाँ होता है। तो नॉट का इस्तेमाल जो होता है वह कभी भी नॉट का इस्तेमाल वर्ब के पहले होता है, नॉट का इस्तेमाल वर्ब थ्री के पहले होता है। नॉट का इस्तेमाल अगर आर्टिकल कहीं भी आ जाए और आर्टिकल के बाद कोई नाउन हो या एडजेक्टिव हो, उस कंडीशन में भी नॉट का इस्तेमाल होगा। अगर आ, संख्या सूचक शब्द आए जैसे वन टू थ्री, तो वहाँ भी नॉट का इस्तेमाल होता है। फिर अगर परिमाण सूचक शब्द शब्द आए जैसे मच, एनी, सम या आ, तो वहाँ भी जो है नॉट का इस्तेमाल होता है। और नो का जो इस्तेमाल होता है वह हैज, have और हैड के साथ होता है, और उस कंडीशन में होता है जब हैज, have और हैड के बाद नाउन या एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी जैसे गुड, रेड ये सब आए और वहाँ पे आर्टिकल नहीं हो, जैसे she has ink है तो यहाँ पे हो जाएगा she has no ink अगर नेगेटिव करेंगे तो, she has black ink तो she has no black ink, they had जैसे काउज है तो they had no cows. Okay, तो यहाँ पे ये वर्ड स्टडीज नो के बारे में भी हमने समझ लिया। ये करेक्टली स्पेल्ड वर्ड चाहिए तो विटामिन का स्पेलिंग जो है यह सही है। ओके, ट्वेंटी वन, यहाँ पे जो है ऑक्सिलरीज वर्ब या हेल्पिंग वर्ब जो है यहाँ पे ऐड करना है। यहाँ पे वर्ब ये वन है। ओके, वर्ब वन यहाँ पे ही जो है singular third person singular number है, तो ही के साथ डज का इस्तेमाल होगा। जब भी आएगा यहाँ पे डज आएगा क्योंकि we one है, तो हैज तो आएगा नहीं, डोंट आएगा नहीं, डजेंट होता तो आ सकता था, तो यहाँ पे एक डज है एक डू है तो डज ही आएगा। Okay, twenty two, choose the correct sentences. Either of three men, any of the three man, either of the three man, any of three man. तो ईदर के साथ कभी भी आ, दो से ज़्यादा का इस्तेमाल नहीं होता, इधर के साथ दो का इस्तेमाल होगा। इधर से जैसे बढ़ेगा दो से ज़्यादा तो वहाँ पे एनी का इस्तेमाल होगा, लेकिन एनी ऑफ अगर आए तो वहाँ पे डिफिनिट आर्टिकल जरूर आएगा, द जरूर आएगा। तो इसका आंसर ट्वेंटी टू का बी होगा। ओके, ट्वेंटी थ्री हम देख रहे हैं। ट्वेंटी थ्री में जो है जैसे ही, ओके, क्लासिकल म्यूजिक, यहाँ एवरी डे का इस्तेमाल है। जब एवरी डे, नेवर, ऑलवेज इस तरह के जब वर्ड आए तो वो टाइम एंड टेंस से ही होता है, और वहाँ पे हम वर्ब वन या वर्ब फाइव का इस्तेमाल करते हैं। ओके, तो यहाँ पे ही जो है यह सिंगुलर सब्जेक्ट है थर्ड पर्सन का, तो ये क्या लेगा, वर्ब फाइव लेगा। तो प्रैक्टिसेस यह सही है, बाकी आप देख ले कोई भी सही नहीं होगा।
ओके, is practice इस्तेमाल हो नहीं सकता है, वाज प्रैक्टिस और सिर्फ प्रैक्टिस नहीं होगा, जब भी होगा वी फाइव लेगा। Okay, it may rain we will get wet, इसे कंबाइन करना है it may rain के साथ। अगर इसे इफ से हम कंबाइन करते हैं, देखिए इफ से हैड से इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे रेंड हो गया, तो रेंड यहाँ पे रेन है, रेंड कैसे होगा, रेंड बिल्कुल नहीं होगा। और will get जो है गेट बन गया, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। इफ, लेकिन इफ से भी कंबाइंड होगा तो if it will rain. If conditional sentences में इफ से जो भी पार्ट जुड़ा होता है उसमें विल का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो ये नहीं होगा। उसमें जो है हम it rains यहाँ पे ये इस्तेमाल कर सकते हैं और विल जो है दूसरे पार्ट में आता है, तो ये ऑप्शन जो है बिल्कुल सही होगा। ट्वेंटी फाइव में देखते हैं, यू, यहाँ भी वर्ब फॉर्म या टेंस जो है टेंस के फॉर्म या सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी कह सकते हैं, यहाँ इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। जैसे यू यू के बाद जो है एम का इस्तेमाल तो होगा नहीं, यू के बाद इज का इस्तेमाल होता नहीं है, यू के साथ वॉज का इस्तेमाल होता नहीं है, यू के साथ आर का इस्तेमाल होता है। ये ऐसे भी इसे आप चेक कर सकते हैं। Twenty five number. Okay, twenty six, she, ये बी अबव फोर्टी, यह सिंपल फ्यूचर टेंस है तो विल का इस्तेमाल होगा, क्योंकि नीड्स ऑट और यूज टू बिल्कुल यहाँ पे सटीक नहीं आएंगे। करेक्ट सेंटेंस हमें यहाँ पे जो है वो चूज करना है। ओके, तो she want three eggs, यहाँ शी क्या है, third person singular number, third person singular number जब भी वर्ब वन, ये कौन सा है, वर्ब वन है, वर्ब फाइव लेगा, और थ्री एग, एग जो है काउंटेबल नाउन है तो यहाँ पे एग्स लेगा, तो she wants three eggs, ये जो है ये सही होगा। बाकी आप देख ले कोई भी आ, गलत ही होगा क्योंकि यहाँ पे बी नंबर में वॉन्ट्स है तो यहाँ पे एग्स नहीं है। ओके, तो इसका answer D. Twenty eight, are you coming with us, he asked me, यह नरेशन से क्वेश्चन है, इनडायरेक्ट स्पीच में करना है, आर से शुरू है, इंट्रोगेटिव फैमिली यस नो का क्वेश्चन है, यस नो फैमिली का क्वेश्चन है। ओके, uh, तो ये are you coming with us को हम स्टेटमेंट बनाएंगे तो you are coming with us और he asked me, तो he asked me और इफ लगाते हैं यहाँ पे, तो ये he asked me if, यहाँ तक सही। ओके, यहाँ पे यू जो है ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा तो मी के हिसाब से आई हो जाएगा, आई, और are was में हो जाएगा I was going with, यहाँ अस जो चेंज होगा ये फर्स्ट पर्सन है सब्जेक्ट के हिसाब से, लेकिन ये प्लूरल है इस कंडीशन में, या जो है थर्ड पर्सन का प्लूरल यानी दे होगा, तो यहाँ देम हो जाएगा। ओके, तो यह सही है। बाकी अब अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आस्क है ये नहीं होगा, हैड आस्क है ये भी नहीं होगा, यहाँ पे will ask, तो यह आंसर होगा twenty eight. Twenty nine, the mother sat in a corner, बैठ गई कॉर्नर में। ओके, टू वॉच, यहाँ सबसे अप्रोप्रिएट जो है इन्फिनेटिव, ये टू वॉच लगेगा ट्वेंटी नाइन नंबर में। Thirty, there is a bridge dash the river, in of और एट नहीं होगा, अक्रॉस, जब एक पार से दूसरी पार की बात हो तो वहाँ पे अक्रॉस का इस्तेमाल करते हैं, या क्वेश्चन प्रीपोजिशन से है।
Rita dash to the radio, ये क्वेश्चन वर्ब फॉर्म से, टेंस से है। ओके, रीता के बाद हैज लिसनिंग, हैज के बाद कभी लिसनिंग का इस्तेमाल होगा नहीं, हैड के बाद लिसनिंग का इस्तेमाल होता नहीं है। I am listening यहाँ पे इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे रीता है, एम का इस्तेमाल आई के साथ होता है, तो ये ऑप्शन सही है। थर्टी टू the teacher, यहाँ यस्टरडे लगा हुआ है, यस्टरडे लगा हुआ है, उस कंडीशन में कभी भी वर्ब टू ही जाएगा। Okay, thirty three the teacher dash about the weather, यहाँ पे कहा जा रहा है वेदर के बारे में, मौसम के बारे में, तो उस कंडीशन में हम टेल का इस्तेमाल करते हैं, तो टोल्ड अबाउट the weather यह ऑप्शन जो है बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। Thirty four he has broken his leg so he he यहाँ पे शुड खेलना चाहिए फुटबॉल, अगर पैर टूट गई तो फुटबॉल नहीं खेलना चाहिए, तो शुड होगा नहीं, निडन्स नहीं होगा, नीड्स not नहीं होगा, मस्ट का इस्तेमाल नहीं होगा। थर्टी फोर में ए होगा, कांट का इस्तेमाल होगा। Okay, thirty fifth number question, thirty five number question, who is the person, ये प्रीपोजिशन से क्वेश्चन है, तो यहाँ पे एट, बाई, ओवर नहीं होगा, इन इन this picture, इस पिक्चर में तो डी आंसर होगा। Thirty six he is going, यहाँ पे नेक्स्ट वीक, ओके ये लेकिन यहाँ पे जो है प्रीपोजिशन का क्वेश्चन है, तो लिव के पहले ऑन लगता है। ओके, तो ये जो है अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन में है, तो इसका आंसर ये होगा। तो ये थर्टी सिक्स जो क्वेश्चंस हैं ये ग्रामर से रिलेटेड हैं और इसमें डिफरेंट पार्ट्स ऑफ ग्रामर के क्वेश्चन हैं, जैसे नरेशन, वॉइस, और सबसे ज़्यादा वर्ब के क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा वर्ब, वर्ब में टेंस कह सकते हैं, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से भी क्वेश्चन है, टाइम एंड टेंस से क्वेश्चन है, उसके अलावा जो है प्रीपोजिशन से क्वेश्चन है, आर्टिकल से क्वेश्चन है। ओके, तो इनका जो है हमें बिल्कुल ध्यान रखना होगा, अगर हम ऐसे पढ़ेंगे तो हमें प्रॉब्लम्स नहीं होगी। Okay, sentences, spelling, word word study में स्पेलिंग से क्वेश्चन है। ओके, स्पेलिंग के क्वेश्चन के बाद सही अप्रोप्रिएट वर्ड्स कौन आ, सा होगा, ये क्वेश्चन है। ऑक्सिलियरीज वर्ब से भी क्वेश्चंस हैं। ओके, तो ऐसे अगर हम ध्यान देंगे तो हमारे नंबर ज़्यादा से ज़्यादा आएंगे इस पोर्शन से। वैसे मैं इस पर आगे फिर वीडियो बनाऊंगा, सबसे पहले मैं कोशिश करूंगा वर्ब फॉर्म पे वीडियो बनाऊं क्योंकि वर्ब फॉर्म बहुत ज़रूरी। ओके, बाकी जो है थर्टी सेवन से सिक्सटी तक जो क्वेश्चंस हैं वो हमारे बुक से क्वेश्चंस हैं, तो चलिए अब इन्हें हम देखते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन डॉक्टर जाकिर हुसैन से है। तो डॉक्टर जाकिर हुसैन ने कौन से वर्क को लिखा है? Bharat is my home. तो ये भारत is my home इसका आंसर होगा, क्योंकि the artist या किनके द्वारा, Shiga Noya, a child is born, Germaine Greer, how free is the press, ये दोरथी एल सेयर्स के द्वारा है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? वह भारत is my home होगा। Okay, Macbeth and Julius Caesar वो सॉरी are written by, तो यह विलियम शेक्सपियर का वर्क है और विलियम शेक्सपियर के इसके अलावा भी और वर्क्स हैं जिसमें ओथेलो, बहुत फेमस वर्क है, Romeo and Juliet, As You Like It, A Midsummer Night Dream, Twelfth Night, ऐसे बहुत से वर्क जो हैं वो हैं इनके। Okay, thirty nine Walter de la Mare was born in, तो वॉल्टर डी ला मरे का जन्म कब हुआ था? तो एटीन सेवेंटी थ्री में हुआ था। तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा वह हमारा सी नंबर हो जाएगा। ओके, थर्टी नाइन के बाद हम फोर्टी नंबर क्वेश्चन में आते हैं। Radha Krishnan never lost his faith in the, इसका जो ऑप्शन होगा, यह जो क्वेश्चन है ये भारत is my home से ही है। जब वो शपथ ले रहे होते हैं तो राधा कृष्णन जी के बारे में वह बोलते हैं, तो यहाँ पे एसेंशियल ह्यूमैनिटी ऑफ मैन इसका आंसर होगा। Okay, and the nightingale is dumb, यह पोएट्री की लाइन है और यह लाइन जो है now the leaves are falling fast इससे है। इसमें और भी कुछ की वर्ड्स अगर हमारे दिमाग में होंगे तो हम आसानी से याद कर सकते हैं किसी भी पोएट्री को। जैसे इसमें नर्सेज फ्लावर और प्रैम्स, विस्परिंग नेबर, इनके अलावा भी uh, जैसे नाइट एंगल is dumb, वहाँ पे एक और लाइन है, line something like and the angel will not come. तो ऐसे अगर याद रहेगा तो ये डब्ल्यू एच ऑडेन के द्वारा लिखी गई है, now the leaves are now the leaves are falling fast. Fire hymn, Keki and Daruwala, Ode to Autumn, John Keats और Sweetest Love I Do Not Go, John Donne जो एक मेटाफिजिकल पोएट है। Okay, dash were satisfied with a small villages, ये जो क्वेश्चन है ये इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से है और यहाँ पे our ancestor यहाँ पे आंसर होगा इसका। Okay, our forefather did not invent machinery because, ये भी इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से है। ओके, हमारे जो पूर्वज हैं उन्होंने किसी मशीन की खोज क्यों नहीं की या आविष्कार क्यों नहीं किया, मश, किसी मशीन का आविष्कार क्यों नहीं किया? तो वो जानते थे कि हम लोग जो है स्लेव्स यानी दासी हो जाएंगे। ओके, तो इसका आंसर जो होगा यह ए होगा। Forty four, the great vowel shift took place during, यह जो है फोर्टीन सेंचुरी के बाद ग्रेट वॉवेल शिफ्ट, ये स्टोरी ऑफ इंग्लिश जो पतली सी किताब है वहाँ से ये क्वेश्चन लिया गया है और इसका सही आंसर जो होगा वह होगा मिडिल इंग्लिश या मिडिल इंग्लिश चैप्टर में। इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है मिडिल इंग्लिश चैप्टर पे, middle English, modern English, old English, इन सब पे वीडियो बन चुकी है, तो आप वहाँ पे प्लेलिस्ट में जाके वहाँ से आप देख सकते हैं। Okay, forty five number, English used from the fifteen century is called called, जो ओल्ड इंग्लिश, मिडिल इंग्लिश और मॉडर्न इंग्लिश, इन तीनों के जो डिवीजन है उन डिवीजन में जो सबसे लास्ट डिवीजन है फिफ्टीन सेंचुरी से लेकर आज तक, उसे हम मॉडर्न इंग्लिश कहते हैं। ओके, तो इसका आंसर जो होगा वह बी होगा।
Bertrand Russell was awarded Nobel Prize in literature, इसका आंसर नाइनटीन फिफ्टी होगा। आपके बुक में पूरे जो राइटर्स के बीच में अगर देखा जाए तो तीन ऐसे राइटर हैं जिनको नोबेल प्राइज मिला है, जिसमें पहले जो राइटर हैं ये Ideas that have helped mankind Bertrand Russell के द्वारा लिखी गई है और यह जो है नाइनटीन फिफ्टी में इन्हें जो है नोबेल प्राइज मिलता है बर्नार्ड रसेल को। और दूसरे जो राइटर हैं पॉल एसबक, इनको नाइनटीन थर्टी एट में नोबेल प्राइज मिलता है। ओके, और इन्होंने इंडिया थ्रू ट्रैवलर्स आइज लिखा है। और तीसरे नंबर पे मैकविटी the mystery का टी एस इलियट के द्वारा लिखा गया है, जिन्हें नोबेल प्राइज नाइनटीन फोर्टी एट में मिलता है। Okay, after all there is something in Hinduism that has kept it alive up till now is from. यह जो है यह लाइन ये टेक्स्ट के बीच से लिया गया है और यह इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से लिया गया है। Okay, standard British English speech came to be known as, यह जो है स्टोरी ऑफ इंग्लिश के seventh number chapter global English से लिया गया है और यहाँ पे उसे हम रिसीव्ड प्रोनाउंसिएशन कहते हैं। Okay, ideas that have helped mankind is written by, यह बर्नार्ड रसेल के द्वारा लिखा गया है। Germaine Greer, a child is born, Pearl S Buck, India through travellers eyes और शिगानोया के द्वारा the artist लिखा हुआ। Fifty, Savitri is written by, ये अरविंदो घोष के द्वारा लिखा गया है। Okay, what according to Zakir Hussain which is the prime instrument of national purpose, तो ये एजुकेशन है। Fifty two, English language is, ये स्टोरी ऑफ इंग्लिश से लिया गया है और ये पहला चैप्टर जो है उससे है, तो यहाँ पे इसका आंसर यंगर होगा क्योंकि बाकी ओल्डर, एंशिएंट और क्लासिकल इन तीनों का अर्थ एक ही जैसा होता है। Fifty three, and as we walk we make the pledge that we shall always march ahead, या I have a dream Martin Luther King Junior के द्वारा जो लिखा गया है उसके बीच से ये लाइन लिया गया है। ओके, इसका डी आंसर होगा। The waste land is written by, ये टी एस इलियट के द्वारा लिखा गया है। यहाँ W H Auden, now the leaves are falling fast, John Donne, sweetest love I do not go और एस टी कॉलेज, यहाँ पे इनकी को, इनका कोई भी वर्क नहीं है। वैसे the rime of the ancient mariner बहुत फेमस वर्क है इनका। Walter de la Mare make us aware of the, यहाँ पे inhuman condition of modern life. Walter de la Mare का जब इंट्रोडक्शन चैप्टर के ऊपर जो है, जो पोएम शुरू होने से पहले जो इंट्रोडक्शन है उसमें यह चीज़ दिया हुआ है। Okay, fifty five fifty six, Rupert Brooke, Rupert Brooke के द्वारा लिखी गई the soldier poem है जिसमें वह इंग्लैंड के बारे में कहते हैं, तो इंग्लैंड इसका आंसर होगा। And the active hand Hands must dash lonely on the separate knees. तो यहाँ पे यहाँ जो आंसर होगा वह फ्रीज आंसर होगा। और यह जो लाइन है, यह line again now the leaves are falling fast से लिया गया है। Okay, in hearts at peace under the English heaven, यह लाइन the soldier से लिया गया है। ओके, अट्ठावन का जो आंसर होगा वह बी आंसर होगा। And stooped and stooped and drank a little more, पीने की बात है, तो पीने की जो बात है वो सांप आता है नाद के पास और वहाँ पर पानी पीता है, तो यह स्नेक से लिया गया है। ओके, और स्नेक डी एच लॉरेंस के द्वारा लिखी गई है। जॉन डन जो है एक मेटाफिजिकल पोएट हैं। ओके, तो यहाँ सिक्सटी जो है हमारे सिक्सटी जो है हमारे क्वेश्चन एम सी क्यू ये मैंने सॉल्व कर दिया और आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन जो है हमें, और करीबन हर साल यही पैटर्न होता है। नेक्स्ट हम चलते हैं बी सेक्शन की तरफ। बी सेक्शन में देखिए, बी सेक्शन में पहला जो क्वेश्चन है यह यह आठ नंबर का क्वेश्चन है। ओके, और यहाँ पे हमें लिखना है ए से, और कितने दिए हुए हैं इसमें पांच जो है ऑप्शंस में है, पांच में से किसी एक पे लिखना है, और ये आठ नंबर के क्वेश्चन। दूसरा जो है explain any one of the following, ये प्रोज सेक्शन से है। ओके, और इसमें एक लिखना है और चार नंबर का यह क्वेश्चन है। The common people lived independently and followed their agriculture occupation. Agriculture की जो बात हो रही है वह बात वैसे देखा जाए तो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से ये लिया गया, एक्चुअली महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया है। Even more important than the domestication जो वर्ड्स है, ओके, यह जो है ideas that have helped mankind से लिया गया, जो बर्नार्ड रसेल के द्वारा लिखी गई है। और सिबई ये नाम ही काफ़ी है, अगर कैरेक्टर का नाम कहीं कहीं कैरेक्टर का नाम होता है, अगर वो नाम आप जानते हैं तो उससे भी पकड़ सकते हैं। तो सिबई the artist से the artist work से लिया गया है और the artist जो है शिगा नोया के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पे आप देखें, he knew nothing about the stock market but he knew everything about a hen. Hen के बारे में कौन सी स्टोरी है, तो the earth है हेन के बारे में, जो एच ई बेट्स के द्वारा लिखी गई है, जिसके कैरेक्टर जिसका कैरेक्टर जो है बेंजी है, जॉनसन है। ओके, यह जो है पोइट्री पीस है। यहाँ पे आप देखें मैकेविटी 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 नाम ही एनफ है कि ये मैकेविटी the mystery cat से होगा, जो टी एस इलियट के द्वारा लिखी गई है।
We saw embers, embers ज्वाला को बोलते हैं, आग की बात है, यहाँ रेडनेस है, आग की बात है। तो यह फायर हिम, और फायर हिम किसके द्वारा लिखी गई है? केकियन दारूवाला के द्वारा। He lifted he lifted the head from the drinking as cattle do. उसने अपने सिर को उठाया पानी पीते हुए। ओके, पानी पीने के बाद जैसे कैटल जानवर करते हैं, तो ये स्नेक जो सांप जो है पानी पीने जाता है। I think she was the most beautiful lady. Most beautiful lady की की बात जो है वॉल्टर डिला मरी के एन एपिटाफ में है। ओके, तो यहाँ से भी हम ऐसे पकड़ सकते हैं, इसे एक क्वेश्चन का जवाब देना है और वो चार नंबर का है। नेक्स्ट चौथा नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें अप्लीकेशन, लेटर अप्लीकेशन या नोटिस बिल या डायरी ये लिखने को आता है और ये पाँच नंबर का क्वेश्चन होता है। पाँच नंबर क्वेश्चन, किसी पांच क्वेश्चन का हमें जवाब देना है। ओके, और यह क्वेश्चन जो होते हैं बुक से ही रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, बुक में ये क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे और एक क्वेश्चन जो होगा दो नंबर का होगा। ओके, सिक्स नंबर क्वेश्चन में जो है तीन क्वेश्चन का जवाब देना है और सौ से दो सौ वर्ड्स में देना है। तो ये तीन क्वेश्चन के लिए जो है हमारे पास पांच जो है यहाँ पे पूरे पांच क्वेश्चन हैं जिनमें से तीन को देना है और एक क्वेश्चन जो है पांच नंबर का होगा, जिसमें ये prose section sorry poetry section में तीन ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन हम लिख सकते हैं, snake, sweetest love I do not go और फायर हिम। वैसे ही यहाँ पे प्रोज सेक्शन में भी तीन में से किसी एक को लिख सकते हैं। और ये जो है स्टोरी ऑफ इंग्लिश से है, ग्लोबल लैंग्वेज, मिडिल इंग्लिश और रिसिप्ट प्रोनाउंसिएशन। ओके, तो इसमें से अभी आप कोई एक लिख सकते हैं और ये बिल्कुल आसान होता है मैचिंग। ये जो है वर्क यहाँ पे ऑथर के नाम से ये वर्क को मिलाना है, तो ये आपको पता होना चाहिए जॉन डन, डब्ल्यू एच ऑडेन ने क्या लिखा, रूपर्ट ब्रुक, ये बिल्कुल ईजी है, it's not very tough. Okay, और ई में जो है ट्रांसलेशन बनाना है, तो आप ये या तो इसे सेलेक्ट कर लें, ओके, और एक जो है आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं, एक यहाँ पे आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि पोइट्री की समरी लिखना बहुत ही आसान होता है, स्टोरी भी वैसे आसान है। मे बी अगर if you feel that it is difficult then you can you can leave it. Okay, तो यहाँ पे हम कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे सेवन नंबर में जो क्वेश्चन है, यह पैसेज, ये कंप्रिहेंशन के क्वेश्चन हैं, इसमें पैसेज को पढ़ना होता है और उससे जो है आंसर का जब उससे आंसर देना है। यहाँ पे क्वेश्चन दिए हुए हैं उसका आंसर, ये बिल्कुल ईजी होता है, इसी में आंसर होता है। और ये चार नंबर के हैं, आप ये दें या इसके जगह जो है आप आप प्रेसिस जो होता है, प्रेसिस यानी ये जो लिखा हुआ है इसको वन थर्ड में कर देना है, इसको शॉर्ट कर देते हैं, शॉर्ट इन करते हैं। ओके, तो इस तरह जो है पूरे क्वेश्चंस मिलते हैं इसी फॉर्मेट में। यहाँ पे सेक्शन ए में हमने देख लिया ग्रामर और टेक्स्ट बुक से क्वेश्चन मिलाकर पचास हमें जवाब देने होते हैं, पचास नंबर के, और पूरे साठ क्वेश्चन होते हैं। सेक्शन बी में हम देख रहे हैं एसे जो है, पांच एसे वहाँ पर दिए हुए हैं जिनमें से एक का जवाब देना है और आठ नंबर के एक एसे, और यहाँ पे आठ नंबर प्रोज से एक्सप्लेन करना है एक क्वेश्चन को, चार वहाँ पे दिए हुए हैं और चार नंबर के एक हैं। ओके, तो ये चार नंबर, ये भी चार नंबर, लेटर पाँच नंबर के हो गए। फोर्टी और फिफ्टी वर्ड्स में जो आंसर देने हैं वह पाँच के देने हैं, जहाँ पे दस क्वेश्चन दिए हुए हैं और एक दो नंबर के होते हैं, तो ये दस नंबर हो गए। यहाँ पे सौ से डेढ़ सौ वर्ड्स में इनका जवाब देना है। पांच पूरे क्वेश्चंस दिए हुए रहते हैं जिनमें से तीन का हमको जवाब देना है और ये पंद्रह नंबर के हो गए। ओके, पैसेज का जवाब दे या प्रेसिस का जवाब दे, और ये चार नंबर के क्वेश्चन होते हैं। इस तरह ये पूरे पचास नंबर के हो गए। तो हम लोगों ने इसका एनालिसिस कर लिया। अगर आपको दो हज़ार उन्नीस के या और भी पिछले क्वेश्चन के एनालिसिस को जानना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके लिए भी वीडियो बनाऊंगा। और यह काफ़ी, इस वीडियो को आप ज़रूर देखें और अपने दोस्तों को बताएं, और इस हिसाब से जो है आप एक एक जो है स्ट्रेटजी बनाएं, और अगर आप तैयारी करेंगे तो बिल्कुल आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर पा सकते हैं। And really it's very easy work. ऐसा ना हो कि आप किसी भी एक पोर्शन पर पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें and you leave other portion. तो यह पोर्शन अगर आप छूट जाता है तो नंबर ज़्यादा नहीं आएंगे एक पोर्शन से। तो आप यहाँ पे देख लें कैसे डिवीजन है। ओके, और इस हिसाब से तैयारी करें। ओके, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। Thanks for watching this video.